ये देखिए, आज मैं वीडियो में जिस चीज़ का रिव्यू करने जा रही हूँ, ये shampoo है। बहुत ही नेचुरल सा, हर्बल सा ये shampoo है और ये ड्राइनेस को कम करता है, हाइड्रेशन प्रोवाइड करता है और इसमें एलोवेरा एक्स्ट्रास है और आंवला, तुलसी ग्रीन टी और ये हमें फाइट करता है ड्राइनेस से और स्मूथनेस प्रोवाइड करता है, सिल्की हेयर देता है हमें, बहुत ही मैनेजेबल हेयर बना देता है और बहुत ही अच्छा shampoo है ये। और ये देखिए, ये मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया था। और ये देखिए, ये एकदम जेल बेस्ड shampoo है और ये मैंने इतना, ये इसकी अगर शेल्फ़ लाइफ की बात करें तो दो साल इसकी शेल्फ़ लाइफ दी गई है। 21 से ये 23 तक चलेगा, दो साल तक। और ये मैंने 205 का ये मैंने इसका प्राइस है, ऑनलाइन परचेज़ किया था। आपको ये सुपरमार्केट या वैसे स्टोर से भी मिल सकता है, लोकल स्टोर से। आपको अवेलेबल हो तो आप ख़रीद सकते हैं और नहीं हो तो ऑनलाइन आप इसको मंगा लीजिए। और काफ़ी दिन चलता है, ऐसा नहीं है, टू थ्री मंथ आराम से ये चल जाता है। और बहुत ही अच्छी ये प्लास्टिक बोतल में होता है, कोई इसका इशू नहीं होता कि निकल रहा है या क्या है, बहुत ही सही है और हेयर को एकदम मैनेजेबल बना देता है। जिन लोगों को भी प्रॉब्लम है ड्राइनेस की या जिनकी स्कैल्प पे रूसी वगैरह है, ये उसको जैसे जैसे हम इसको use करेंगे उस चीज़ को ये कम करता रहता है। और इसकी सबसे अच्छी बात ये लगी मुझे कि ये बहुत ही नेचुरल सा है और इसमें ज़्यादा जैसे हम अपने हेयर वॉश करते हैं तो हमें ज़्यादा ये नहीं है क्रीमी सा टेक्सचर हो इसका, जो कि हमें पानी वगैरह ज़्यादा use करने की ज़रूरत पड़ती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है इसमें। जेल बेस है तो ये आसानी से हेयर में से रिमूव हो जाता है और बहुत ही अच्छे ये शाइनी हेयर प्रोवाइड करता है और स्कैल्प को भी अच्छा रखता है ड्राइनेस से और हेयर को एकदम मैनेजेबल बना देता है। और इसको जो है आप वीक में दो बार या थ्री बार आसानी से इसको use कर सकते हैं और पैराबिन फ्री है ये। और ये मैंने देखिए, ये इतना मैं use कर चुकी हूँ तभी आपको ये मैं रिव्यू दे रही हूँ। मैंने use किया और मैंने देखा कि इससे काफ़ी जो है बाल शाइनी हो जाते हैं, ड्राइनेस चली जाती है। जिनके बहुत ही ज़्यादा फ्रिजी से हेयर उलझे उलझे से रहते हैं उस चीज़ को भी ये काफ़ी कम करता है। अगर आपको किसी अच्छे shampoo की तलाश है और जो कि बजट फ्रेंडली भी हो, ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं हो, तो आप इस पर इसको आप ख़रीद सकते हैं। आप इसके इस पर विश्वास आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि मैंने भी कहीं ना कहीं रिव्यू देखकर तभी इसको परचेज़ किया था काफ़ी टाइम से। जैसे कि विंटर में ज़्यादा बाल रूसी हो जाते हैं तो उस चीज़ के लिए ये काफ़ी अच्छा है। और इसकी जो हमें ये यूज़ भी कम लेना पड़ता है, क्रीमी टेक्सचर नहीं है। और वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिएगा, फ्रेंडों में शेयर कीजिएगा। इसी तरीके से मैं आगे भी वीडियो आपको देती रहूँगी। तब तक के लिए बाय बाय।